सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार, स्वागत है आपका Saral Sanskrit Sugam Sanskrit पर और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। आज का वीडियो जैसा कि आप देख सकते हैं शिक्षण विधियों से संबंधित है। यद्यपि देखिए शिक्षण विधियों से संबंधित अध्ययन हम पहले भी चैनल पर कर चुके हैं। Rpsc 2nd Grade एक प्लेलिस्ट है जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से शिक्षण विधियां देख सकते हैं। लेकिन आज का जो वीडियो है वो थोड़ा अलग है। REET में, 2nd Grade में शिक्षण विधियां पूछी जाती हैं, तो इन दोनों ही प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए और इसके अतिरिक्त अगर कोई बीएड का विद्यार्थी है जो कि ये सब पढ़ रहा है या फिर उसके अतिरिक्त और भी ऐसे एग्जाम्स जिनमें संस्कृत की शिक्षण विधियां आती हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। इस वीडियो के अंतर्गत दो तरीके की चीज़ें हैं। देखिए, कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो शिक्षण विधियां पहले पढ़ चुके हैं और वो रिवीजन के रूप में अब किसी एक वीडियो की तलाश में हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आप पहले पढ़ चुके हैं तो इस एक वीडियो से आपकी सारी शिक्षण विधियों का रिवीजन हो जाएगा। दूसरी बात, ये ऐसे विद्यार्थियों के लिए भी है जिन्होंने अभी तक संस्कृत की शिक्षण विधियों का अध्ययन नहीं किया है। आपके लिए ये एक आउटलाइन के रूप में है, रूपरेखा के रूप में है, जहाँ पर आपको एक संपूर्ण दृष्टि मिल सकती है कि किस प्रकार से संस्कृत शिक्षण में विधियां रखी गई हैं। तो आइए प्रारंभ करते हैं। संस्कृत शिक्षण की विधियां क्या हैं, इसको कोई रटने की आवश्यकता नहीं है। सामान्य रूप से आप समझें कि कोई भी भाषा है उसके शिक्षण के लिए, उसको पढ़ाने के लिए कुछ विधियों का प्रयोग किया जाता है। पहले के ज़माने में क्या था, शिक्षण ऐसे ही चलता था, रटवा दिए, गुरुकुलों में चले गए, वहाँ पर मौखिक शिक्षाएं होती थी। एक गुरु ने दूसरे शिष्य को रटा दिया, उस शिष्य ने फिर गुरु बन के दूसरे शिष्य को रटा दिया। तो इस तरह से परंपरा में वो चलता रहता था। लेकिन आधुनिक काल में कुछ मनोवैज्ञानिक विधियां तलाशी गई, कुछ ऐसे तरीके खोजे गए जिनके द्वारा अधिक से अधिक छात्र के व्यक्तित्व का विकास हो सके, उसको अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त हो सके और जो चीज़ वो पढ़ रहा है उसका ज्ञान उसको भली भांति हो, उसमें उसकी रुचि भी हो और वो उसका स्थायी ज्ञान हो सके। तो इस सब के लिए शिक्षण विधियों का प्रयोग संस्कृत भाषा में या कह लीजिए किसी भी भाषा में किया जाता है। अब हम चूंकि यहाँ पर संस्कृत भाषा की बात कर रहे हैं तो हम केवल संस्कृत की ही बात यहाँ पर करेंगे। देखिए, भाषा के कौशल कौशल के चार चरण या चार सोपान माने गए हैं। अर्थात किसी भी भाषा में कुशलता को प्राप्त करने के लिए, किसी भी भाषा को सीखने के लिए उसके चार चरण होते हैं। मनोवैज्ञानिक एक तरीका होता है कि इस इस क्रम से, इस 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 सीढ़ी पर चढ़कर आप किसी भी भाषा में कुशलता को प्राप्त कर सकते हैं। इसमें अगर आप अपने दैनिक जीवन में देखें तो आप एक छोटे बच्चे से प्रारंभ कीजिए जो कि सबसे पहले किसी भी शब्दों को सुनना प्रारंभ करता है। तो भाषा कौशल की पहला जो सोपान है, पहला जो चरण है वो है सुनना, श्रवणम। सुनने के बाद कुछ समय बाद जब बच्चा एक साल का हो जाता है, डेढ़ साल का हो जाता है, तो वो बोलना प्रारंभ करता है। तो दूसरा चरण क्या है भाषा कौशल का? वदन, बोलना, वदनम। अब तीसरा आता है चरण, जबकि विद्यार्थी को, कोई छात्र जो है उसको किसी कक्षा में प्रवेश दिलाया जाता है, जैसे कि आजकल नर्सरी वर्सरी इत्यादि बहुत सारी कक्षाएं हो गई हैं पूर्व प्राथमिक स्तर की, तो उनमें जब किसी बच्चे को प्रवेश दिलाया जाता है तो वो सबसे पहले पढ़ना सीखता है। वो चित्रों को देखता है, चित्र देखकर उसको बताते हैं देखिए ये ए से एप्पल है, ये बी फॉर बॉल है। तो पहले विद्यार्थी पढ़ना सीखता है, उसके बाद उसको लिखना सिखाया जाता है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं, इसमें आप भूलेंगे भी नहीं। दूसरा एल एस आर डब्ल्यू करके भी आप याद रख सकते हैं भाषा के चरणों को, ये याद रखिए बस एल एस आर डब्ल्यू। तो भाषा कौशल के चरण पूछे या सोपान पूछे या भाषा को विकसित करने का, भाषा को सिखाने का मनोवैज्ञानिक तरीका आपसे पूछे तो इसका क्रम ये होगा एल एस आर डब्ल्यू। सबसे पहले आता है श्रवणम, फिर आता है वदनम, तीसरा है पठनम और चौथा है लेखनम। इनमें से जो पहला श्रवणम और वदनम है, पहले जो दो हैं ये ध्वनि विज्ञान से संबंधित हैं और जो बाद वाले दो हैं पठन और लेखन, ये लिपि विज्ञान से संबंधित हैं। अब श्रवण जो है उसका उद्देश्य क्या है? तो श्रवण का उद्देश्य होता है श्रुत्वा अर्थ ग्रहणम, किसी भी अर्थ को सुनना और उसकी बात को समझना, उस अर्थ को ग्रहण करना। वदनम का उद्देश्य क्या है? तो वदन बोलने का उद्देश्य होता है मौखिक अभिव्यक्ति। जो भी भाव हम अपने अंदर महसूस कर रहे हैं हम उसको अपने मुख से अभिव्यक्त कर पाएं, तो ये होता है वदनम का उद्देश्य। तीसरा कौशल है पठनम, उसका उद्देश्य होता है पठित्वा अर्थ ग्रहणम, पढ़कर किसी अर्थ को ग्रहण करना। कोई शब्द लिखा हुआ है, कोई वाक्य है, कोई पुस्तक है, कोई पद्य है, उसको पढ़कर हम उसके भाव को समझ पाएं, तो ये होता है पठनम कौशल का उद्देश्य। और चौथा है लेखनम। लेखन का क्या उद्देश्य होता है? तो लिखिता अभिव्यक्ति, ये होता है लेखनम का उद्देश्य, अर्थात लिखकर अपने भावों को अभिव्यक्ति देना, प्रकट करना, ये लेखन कौशल का उद्देश्य है। तो इनके उद्देश्य भी आपको याद रखने हैं, क्रम से आपको भाषा कौशल के सोपान और चरण भी याद रखने हैं। ये भी याद रखना है कि इनमें से जो पूर्व के दो हैं ये ध्वनि विज्ञान से संबंधित हैं, बाद के दो लिपि विज्ञान से संबंधित हैं। इसके अतिरिक्त अगर बात करें उद्देश्य पूर्ति की दृष्टि से तो श्रवण और पठन जो हैं ये दोनों ग्रहण से संबंधित हैं, इसमें किसी अर्थ को ग्रहण किया जाता है, जबकि जो वदन और लेखन है ये अभिव्यक्ति से संबंधित है। वदनम में मौखिक अभिव्यक्ति दी जाती है, जबकि लेखन में लिखित अभिव्यक्ति दी जाती है। तो इस तरह से आपको इनके विषय में सारी बातें याद रखनी है।
अब हम मुख्यतः pathan kaushal और lekhan koshal की बात यहाँ पर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं pathan kaushal की। तो पठन के दो भेद होते हैं, एक होता है सस्वर पठन और एक होता है मौन पठन। स्वर के साथ पढ़ना, आवाज के साथ पढ़ना, जैसा कि यहाँ पर मैं आपको पढ़कर सुना रही हूँ, ये होता है सस्वर पठन। और मन मन में पढ़ना, कोई आवाज ना हो, अपने अंदर अंदर पढ़ना, वो होता है मौन पठन। अब इन सस्वर पठन और मौन पठन के भी तीन तीन भेद होते हैं। पहला जो सस्वर पठन का भेद है वो है आदर्श वाचन, अर्थात किसी भी कक्षा में जब कोई शिक्षक पढ़कर आदर्श के रूप में पढ़कर सुनाता है विद्यार्थियों को, वो जो वाचन करता है वो आदर्श वाचन कहलाता है। उसके बाद होता है अनुकरण वाचन। शिक्षक के पढ़ने के पश्चात जब विद्यार्थी उस पाठ को पढ़ते हैं तो वो अनुकरण वाचन होता है। और तीसरा होता है समवेत वाचन। समवेत वाचन अर्थात सामूहिक रूप से सब मिलकर जब उस पाठ को पढ़ते हैं तो वो समवेत सस्वर वाचन कहलाता है, पठन या वाचन होता है। दूसरा मौन पठन के भी तीन भेद हैं। एक होता है सामान्य मौन पठन, दूसरा होता है गंभीर मौन पठन और तीसरा होता है द्रुत मौन पठन। तो सामान्य में सामान्य तरीके से एक एक पद को पढ़ते हुए वाक्य को पढ़ता पढ़ा जाता है। गंभीर पठन में बिना शब्द के मन मन में उसके व्याकरणिक दृष्टि को देखा जाता है। जैसे कोई वाक्य हम पढ़ रहे हैं उसमें हम व्याकरण की दृष्टि से उसको देखते हैं, कोई पद्य पढ़ रहे हैं उसमें हम छंद देखते हैं, अलंकार देखते हैं, तो पूरे उसकी गहराई तक उसको पढ़ना और मौन रूप से पढ़ना, ये होता है गंभीर मौन पठन। और तीसरा होता है द्रुत। कई बार कोई ऐसी चीज होती है जो हमने पहले पढ़ रखी है तो उसको हम द्रुत गति से अर्थात जल्दी जल्दी आंखों से निकालते जाते हैं मौन रूप में, तो वो हो जाता है द्रुत पठन। ये होते हैं पठन के दो भेद। अब pathan kaushal के सोपान की अगर बात करें तो इसके चार सोपान हैं, चार चरण हैं। सबसे पहले आदर्श वाचन होता है, अर्थात कोई शिक्षक कक्षा में विद्यार्थियों को पढ़कर सुनाता है जोर से, ये सस्वर होता है। तो पहला जो सोपान है वो है आदर्श वाचन। दूसरा सोपान है अनुकरण वाचन। अनुकरण में वो किसी एक विद्यार्थी को खड़ा कर देता है, फिर उससे पढ़वा कर देखता है किसी दूसरे विद्यार्थी से। इस प्रकार शिक्षक के पढ़ने के पश्चात छात्रों के द्वारा क्रम से जिस प्रकार से शिक्षक उनको आवंटित करे उस प्रकार से जो पढ़ा जाता है वो होता है अनुकरण वाचन। तीसरा सोपान होता है मौन वाचन। दो चार विद्यार्थियों से पढ़वाने के बाद शिक्षक कह देता है कि सब अपनी अपनी पुस्तक निकालिए और सब मन मन में पढ़िए। तो ये जो तीसरा चरण होता है ये मौन वाचन का होता है। और चौथा चरण होता है पुनः वाचन। इसमें समवेत वाचन होता है, सभी लोग मिलकर सस्वर वाचन करते हैं।
तो इस प्रकार pathan kaushal के चार सोपान होते हैं, चार चरण होते हैं। आदर्श वाचन, अनुकरण वाचन, इनका क्रम भी आप याद रखिएगा। आदर्श वाचन, अनुकरण वाचन, मौन वचन और पुनः वाचन या संवेत वाचन। अब बात करें कि pathan kaushal अभिवृद्धि विषयक विधियां क्या हैं, ऐसी किन तरीकों का प्रयोग किया जाए जिससे कि जो pathan kaushal हम विकसित करना चाहते हैं विद्यार्थियों में, उसमें और भी वृद्धि हो, विद्यार्थी अच्छे तरीके से पढ़ना सीखे, तो उसके लिए कुछ विधियां हैं। पहली विधि है वर्ण बोध विधि, वर्ण समामनाय विधि या अक्षर बोध विधि। ये pathan kaushal की प्राचीनतम विधि है। इसमें सबसे पहले वर्णों का बोध कराया जाता है। पहले वर्णमाला के हिसाब से समझाया जाता है कि ये देखिए अ से अनार, आ से आम, इस प्रकार से पहले वर्ण ज्ञान करवाया जाता है और बाद में धीरे धीरे शब्दों का पठन करवाया जाता है। ये प्राचीनतम विधि है, लेकिन ये अमनोवैज्ञानिक विधि मानी जाती है। दूसरी विधि है पद विधि, चित्र विधि या दृष्ट कथन विधि। इसको देखो और पढ़ो विधि भी कहते हैं। चित्रों के माध्यम से इसमें शब्दों का ज्ञान करवाया जाता है। जैसे हम देखते हैं जो बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं, जो एकदम पढ़ना प्रारंभ करते हैं, उनके लिए इस प्रकार की पुस्तकें लाई जाती हैं जिनमें बहुत बड़े बड़े चित्र दिए होते हैं और उसके पास लिखा होता है अनार, आम, इस तरह से। तो उन चित्रों को देखकर चित्रों के माध्यम से शब्दों का ज्ञान करवाया जाता है। ये जो विधि है ये पूर्व प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी विधि है और ये मनोवैज्ञानिक विधि भी है, क्योंकि इसमें चित्र के द्वारा इंद्रियां सम्मिलित होती हैं। चित्र देखकर विद्यार्थी सीखता है तो इस प्रकार का जो ज्ञान प्राप्त होता है, इस विधि से जो ज्ञान प्राप्त होता है वो स्थायी होता है। तीसरे प्रकार की pathan kaushal अभिवृद्धि विषयक विधियों में है वाक्य विधि। वाक्यों के आधार पर पठन जब करवाया जाता है तो ये वाक्य विधि कहलाती है। पाणिनि के अनुसार वाक्य भाषा की प्राथमिक इकाई है, इसीलिए ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण और सर्वश्रेष्ठ विधि मानी जाती है। चौथी विधि है कथा विधि, अर्थात कथा के माध्यम से पठन करवाना। पहले कोई कथा सुना दी जाती है, फिर सुनी हुई कथा को भाषा के माध्यम से सरल शब्दों में सुनाया जाता है, कथा संबद्ध चित्रों का प्रयोग किया जाता है, तो कथा के माध्यम से पठन करवाना कथा विधि कहलाता है। पांचवी है ध्वनि साम्य विधि। ध्वनि की साम्यता के आधार पर पठन करवाना। जैसे जो पूर्व प्राथमिक स्तर के विद्यार्थी होते हैं उनको जैसे एक दिन चल सिखा दिया, अब अगले दिन चल, फल, हल, कल, इस प्रकार के शब्द जिनमें ध्वनि साम्य होता है उस प्रकार से पठन करवाना वो होता है ध्वनि साम्य विधि। छठी है सामूहिक पठन विधि, इसमें सामूहिक रूप से पठन करवाया जाता है। और सातवीं है अनुकरण विधि, अर्थात पहले शिक्षक पढ़ के सुनाता है, किसी शब्द को वो पढ़ता है और उसके बाद विद्यार्थी पढ़ते हैं। तो ये सात pathan kaushal की अभिवृद्धि विषयक विधियां हैं।
अब चलते हैं अगले कौशल की तरफ। अगला कौशल है lekhan koshal. lekhan koshal, किस तरह से लेखन की कुशलता में विकास हो, तो उसके विकास के लिए कुछ विधियां स्वीकार की गई हैं, कुछ विधियों को प्रयोग में लाया जाता है। तो पहली विधि है अक्षर स्वरूपानुकरण विधि। अक्षर स्वरूपानुकरण विधि को रूपरेखा विधि भी कहा जाता है, रूपरेखा अनुकरण विधि भी कहा जाता है। इसमें वर्णों की बिंदुमाला पर पंक्तियों के द्वारा जुड़ाव करके वर्ण लेखन सिखाया जाता है। जैसे डॉट डॉट बना दिए जाते हैं, जैसा कि आप देखते भी हैं पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक कक्षाओं के लिए इस तरह की कुछ पुस्तकें आती हैं जिसमें ऐसे ऐसे डॉट करके बना दिया। अब विद्यार्थी इन सारी लाइंस को मिलाएगा तो ए बनेगा। इस तरह से अ के लिए डॉट्स होते हैं तो विद्यार्थी इनको मिलाएगा तो अ बनेगा। तो ये होती है अक्षर स्वरूपानुकरण विधि। ये सर्वाधिक रुचिकर पद्धति है क्योंकि इससे विद्यार्थियों को लेखन करने में बड़ा आनंद आता है। दूसरे प्रकार की विधि है दृष्ट लेखन विधि, जिसको जैकेटॉट पद्धति भी कहा जाता है। अध्यापक के द्वारा लिखे गए शब्दों को या पुस्तक में देखकर छात्र देख देख कर लिखने का अभ्यास करता है, इसलिए ये विधि क्या कहलाती है, दृष्ट लेखन विधि। अब चूंकि इसमें देखकर विद्यार्थी लिखता है तो इसमें विराम चिन्ह इत्यादि का ज्ञान भी विद्यार्थी को हो जाता है। दूसरी बात, उसमें अशुद्धियां कम होती हैं। लेकिन ये जो दृष्टि लेखन की विधि है ये प्राथमिक स्तर के लिए श्रेष्ठ है। तीसरे प्रकार की विधि होती है श्रुत लेखन विधि। श्रुत लेखन विधि में अध्यापक बोलता है और जो विद्यार्थी है वो सुनकर लिखता है। श्रुतलेख तो बहुत बार आपने भी की होगी अपने विद्यालय में। तो अध्यापक के पदों या वाक्यों को सुनकर लिखना, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि जो अध्यापक है उसको मध्यम गति से बोलना होता है, जो वाक्य और पद होते हैं वो पाठ्य पुस्तक से होने चाहिए, विराम चिन्हों का उच्चारण नहीं करना चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें इस विधि के संबंध में है। ये जो विधि है श्रुत लेखन विधि, ये उच्च प्राथमिक और माध्यमिक स्तर के लिए श्रेष्ठ विधि है। प्राथमिक स्तर पर इस विधि का प्रयोग नहीं किया जा सकता। और चौथी विधि है मोंटेसरी विधि। इस विधि में इंद्रियों के माध्यम से लेखन करवाया जाता है। शिक्षक के मुख से सुनकर, कुछ लकड़ी के खांचे होते हैं, उन पर कुछ आकृतियाँ होती हैं, तो शिक्षक कुछ शब्द बोलता है, उनको सुनकर जो लकड़ी के खांचे हैं उन पर उंगलियों के माध्यम से जो छात्र हैं वो कुछ बनाते हैं। आकृति बोलता है तो आकृति बनाते हैं, पद बोलता है तो पद बनाते हैं। ये जो विधि है ये पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी है, उसी के लिए ये होती है। तो ये होती है मोंटेसरी विधि। अब कौशल की बात हम कर चुके हैं, अब बात करते हैं vyakaran shikshan की। तो देखिए, ये जो संस्कृत शिक्षण है इसमें दो तीन तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। कुछ तो बिल्कुल सामान्य प्रश्न आते हैं जो आप सामान्य नॉलेज पर आपके आधारित होते हैं, उनको आप आराम से हल कर पाएंगे। कुछ होते हैं उद्देश्य से संबंधित, जैसे कि vyakaran shikshan का क्या उद्देश्य है, काव्य शिक्षण का क्या उद्देश्य है, नाटक शिक्षण का क्या उद्देश्य है। तो एक तो शिक्षण से संबंधित आपको सभी के उद्देश्य याद रखने हैं, गद्य के, पद्य के, नाटक के, व्याकरण के, अनुवाद के, और दूसरा इनकी विधियों को याद रखना है। मुख्यतः इन्हीं से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो vyakaran shikshan का उद्देश्य अगर हम बात करें तो इसका उद्देश्य होता है भाषा ज्ञानम। भाषा का ज्ञान करवाना ही vyakaran shikshan का प्रमुख उद्देश्य होता है। इसकी विधियों की अगर बात करें, कौन-कौन सी विधियां vyakaran shikshan के लिए प्रयुक्त की जाती हैं, तो इसकी विधियों को मूलतः दो भागों में विभाजित किया जाता है, प्राचीन विधियां और आधुनिक विधियां। प्राचीन विधियों के अंतर्गत सूत्र विधि है, परायण विधि है, व्याख्या विधि है, अव्याकृत विधि है, व्याकरणानुवाद विधि है और रूप विधि है। अब एक बार इनको देखते चलते हैं क्या क्या है। सबसे पहली विधि है सूत्र विधि। देखिए, सूत्र विधि में सूत्र को रटा दिया जाता था, सूत्रों के माध्यम से अध्यापन करवाया जाता था। इस ये जो विधि है ये प्राचीन विधि है, पांडित्य विधि भी इसको कहा जाता है और परंपरागत विधि भी इसको कहा जाता है। इसमें सूत्र रटने पर बल दिया जाता था, इसलिए ये एक अमनोवैज्ञानिक विधि है। दूसरी विधि है परायण विधि। ये पाणिनि के समय प्रचलित थी। जो ब्रह्मचारी है उसमें बहुत सारे नियम थे कि इस तरह मुख करके बैठेगा, इस तरह से रटेगा। तो परायण का वस्तुतः मतलब होता है रटना, तो इसमें रटने पर बल दिया जाता था, इसलिए ये अमनोवैज्ञानिक और अनुपयुक्त विधि है। ये उच्च स्तर के लिए तो बिल्कुल ही अनुपयुक्त विधि है, क्योंकि इसमें रटने पर बल दिया जाता है तो इसमें तर्क शक्ति का विकास संभव नहीं है। तीसरे प्रकार की विधि है व्याख्या विधि। व्याख्या विधि पतंजलि के द्वारा प्रयुक्त थी। इसमें भाषा के व्यावहारिक पक्ष पर अधिक बल दिया जाता है। ये जो विधि है ये निगमनात्मक विधि के समान है, अर्थात पहले नियम बताए जाते हैं और फिर उदाहरण बताए जाते हैं। चौथे प्रकार की विधि है अव्याकृत विधि। अव्याकृत का तात्पर्य व्याकृत मतलब अलग होना और अव्याकृत मतलब जुड़ा रहना। तो भाषा संसर्ग विधि भी इसको कहते हैं, अर्थात भाषा के साथ साथ ही व्याकरण का भी ज्ञान इसमें करवाया जाता है, व्याकरण को अलग से नहीं पढ़ाया जाता। इसमें भी अभ्यास पर बल दिया जाता है। पांचवें प्रकार की विधि है व्याकरणानुवाद विधि या भंडारकर विधि। अब देखिए, व्याकरणानुवाद विधि या भंडारकर विधि, इसके विषय में थोड़ा सा मतभेद है। कुछ लोग इसको आधुनिक विधि में रखते हैं, कुछ लोग इसको प्राचीन विधि में रखते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आप इसको आधुनिक विधि में रखें तो ज़्यादा श्रेष्ठ है, क्योंकि कालक्रम की दृष्टि से ये बहुत आधुनिक है। स्वतंत्रता के समय के आसपास भंडारकर हुए थे और उन्होंने इस विधि को प्रचलित किया। इसमें क्या है ये व्याकरणानुवाद विधि? इसमें संस्कृत से अंग्रेजी और अंग्रेजी से संस्कृत इस प्रकार से अनुवाद पर बल दिया गया और उसके द्वारा व्याकरण का ज्ञान करवाया जाए, इस प्रकार की ये विधि है। छठी है रूप विधि। इसमें रूप रटने पर बल दिया जाता है कि शब्द रूप धातु रूपों को याद कर लीजिए, रट लीजिए। तो ये सारी प्राचीन विधियां हैं और अमनोवैज्ञानिक विधियां हैं। अब चलते हैं आधुनिक विधियों की तरफ। आधुनिक विधियों में प्रथम विधि है आगमन विधि। आगमन में पहले उदाहरण बताए जाते हैं और उसके बाद नियम की स्थापना की जाती है। तो आगमन विधि उदाहरण से नियम की ओर, इसके सूत्र से संबंधित भी कई बार देखिए प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन से सूत्र इसमें प्रयुक्त होते हैं। तो आगमन विधि में उदाहरण से नियम की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, स्थूल तत्वों के आधार पर सूक्ष्म तत्वों का निर्माण किया जाता है, तो स्थूल से सूक्ष्म की ओर, इस प्रकार के सूत्र इसमें प्रयुक्त किए जाते हैं। ये सरल और स्वाभाविक विधि है, इसमें कंठस्थीकरण की आवश्यकता नहीं है। पहले बहुत सारे उदाहरण बताए जाते हैं और उसके बाद सामान्य एक नियम बताया जाता है। ये मनोवैज्ञानिक विधि है क्योंकि इसमें छात्र सक्रिय रहते हैं और वो प्रोत्साहित होते रहते हैं शिक्षक के द्वारा। इसको एक तरीके से व्याकरण शिक्षण की श्रेष्ठ विधि भी माना जाता है। दूसरी विधि है निगमन विधि। निगमन विधि में नियम पहले बताया जाता है और फिर उसके उदाहरण बताए जाते हैं। जैसे पहले बता दिया जाएगा कि देखिए इक के पश्चात अच आए तो उनको यण हो जाता है, उसके बाद इसके उदाहरण बताए जाएंगे, देखिए इस शब्द में ऐसे हुआ है, इस सब शब्द में ऐसे हुआ है। तो नी से निगमन और नी से नियम, तो नियम से उदाहरणों की तरफ इसमें चला जाता है। ये उच्च कक्षाओं के लिए श्रेष्ठ विधि है। सामान्य से विशिष्ट की ओर इसके जो सूत्र हैं वो हैं सामान्यात विशिष्टम प्रति, नियमात उदाहरणम प्रति, प्रमाणात प्रत्यक्षम प्रति, सूक्ष्मात स्थूलम प्रति, अमूर्तात मूर्तम प्रति। तो इसके ये बहुत सारे सूत्र हैं। देखिए आप इन विधियों को अगर डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से वीडियो है। संस्कृत शिक्षण नामक एक प्लेलिस्ट आपको मिलेगी जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर second grade RPSC second grade नामक एक प्लेलिस्ट है, उसमें हमने विस्तृत रूप से बात की है। तो अगर आप किसी और भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप RPSC 2nd Grade की जो प्लेलिस्ट है उसमें से शिक्षण विधियों को डिटेल में पढ़ सकते हैं। तीसरी विधि है आगमन निगमन विधि। इसमें आगमन और निगमन की ये मिश्रित विधि है। दोनों विधियों के द्वारा इसमें अध्ययन करवाया जाता है व्याकरण का। तो इसमें स्थायी और रोचक ज्ञान की प्राप्ति होती है, इसलिए मनोवैज्ञानिक विधि भी है और दोनों का मिश्रण होने के कारण ये व्याकरण शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि है। तो अगर आगमन निगमन आती है ऑप्शन में और आपसे पूछा जाए कि व्याकरण शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है, तो आगमन कहलाएगी, आगमन और निगमन कहलाएगी। और अगर आगमन और निगमन ऑप्शन में नहीं है तो फिर सर्वश्रेष्ठ विधि हो जाएगी आगमन विधि।
चौथी विधि है अनौपचारिक विधि, जहाँ पर औपचारिक रूप से भाषा व्याकरण का ज्ञान न करवाया जाए, संभाषण के साथ ही व्याकरण का ज्ञान करवा दिया जाए, वो विधि होती है अनौपचारिक विधि। और पांचवी विधि है समवाय विधि, या जिसको सहयोग विधि भी कहते हैं। काव्य आदि के साथ साथ इसका व्याकरण का शिक्षण इसमें करवा दिया जाता है, व्याकरण का कोई नियमित शिक्षण इसमें नहीं करवाया जाता। तो इस तरह से ये है सारी व्याकरण शिक्षण की विधियां। अगला है गद्य शिक्षण। गद्य शिक्षण का उद्देश्य क्या होता है? तो गद्य शिक्षण का उद्देश्य होता है ग्रहणम अभिव्यक्तिश्च। आपको इसको ऐसे ही याद रखना है, पूछा जाएगा गद्य शिक्षण का उद्देश्य क्या है, तो आपको लिखना होगा ग्रहणम अभिव्यक्तिश्च। गद्य शिक्षण की विधियों की बात करें तो देखिए गद्य शिक्षण के विषय में आप एक बात जान लीजिए कि गद्य शिक्षण के लिए जो विधियां प्रयुक्त की जाती हैं वो वस्तुतः काठिन्य निवारण की विधियां होती हैं। गद्य में जो कठिन शब्द होते हैं उनका निवारण किया जाता है, तो गद्य शिक्षण की विधियां वस्तुतः काठिन्य निवारण की विधियां होती हैं। कौन कौन सी विधियां हैं गद्य शिक्षण की? तो सबसे पहली विधि है उद्बोधन विधि या अर्थबोध विधि। इसमें अध्यापक कठिन शब्दों के अर्थ विभिन्न प्रकार से बताता है और फिर अध्यापन करवाता है। वो कठिन शब्दों के अर्थ चित्र दिखाकर बता सकता है, रेखा चित्र दिखा सकता है, मानचित्र दिखा सकता है या कोई मॉडल दिखा सकता है, प्रत्यक्ष अभिनय कर सकता है, पदार्थ का प्रत्यक्ष करवा सकता है। मान लीजिए उसको किसी सब्जी के विषय में पढ़ाना है तो वो सब्जी को ले जा सकता है कक्षा में। तो विभिन्न माध्यमों से, विभिन्न प्रकार से अध्यापक कठिन शब्दों के अर्थों को बताकर और इसमें अध्यापन करवाता है। ये जो विधि है ये प्राथमिक स्तर के लिए श्रेष्ठ विधि है, क्योंकि इसमें रुचिकर तरीके से विद्यार्थियों को अध्ययन करवाया जाता है, तो इससे स्थायी ज्ञान की प्राप्ति भी विद्यार्थियों को होती है। अब इसमें चूंकि छात्र इंटरेस्ट लेते हैं तो ये वो सक्रिय रहते हैं और इसी कारण ये एक मनोवैज्ञानिक विधि भी है। दूसरे प्रकार की विधि होती है कथन या प्रवचन विधि। इस कथन या प्रवचन विधि में अध्यापक जो होता है वो विभिन्न प्रविधियों का सहारा लेकर काठिन्य निवारण करता है। अब विभिन्न प्रविधियां कौन सी हैं? तो पहली इसमें प्रविधि हो सकती है अनुवाद विधि। इसमें अनुवाद संस्कृत पदों का सरल भाषा में या मातृभाषा में अनुवाद करके बता दिया जाता है कि देखिए इस शब्द का ये है, इसका ये अर्थ होता है। तो ये प्राथमिक स्तर के लिए उपयुक्त है, लेकिन ये वस्तुतः अमनोवैज्ञानिक है क्योंकि इसमें छात्र निष्क्रिय रहते हैं। दूसरी इसकी जो प्रविधि है वो है कोश विधि। अमर कोश, शब्द कल्पद्रुम, इस प्रकार जो बहुत सारे पदों के कोश हैं उनका ज्ञान करवाया जाता है, उनके माध्यम से काठिन्य निवारण करवाया जाता है। ये विधि उच्च स्तर के लिए उपयुक्त है। तीसरी है टीका विधि।
टीका के द्वारा काठिन्य निवारण करना, तो बहुत सारी जो प्राचीन टीकाएं और भाष्य लिखे गए हैं महत्वपूर्ण रचनाओं पर, उनके द्वारा काठिन्य निवारण किया जाता है, इसलिए ये भी उच्च स्तर के लिए ही उपयोगी है। और चौथी है इसमें परिभाषा विधि। पाठ में जो भी पारिभाषिक शब्दावली आ जाए उनका, उनको उदाहरण सहित समझाना, तो ये होती है परिभाषा विधि, ये भी उच्च स्तर के लिए उपयुक्त है। तो ये तो हम इसकी प्रविधियां पढ़ रहे थे कथन या प्रवचन की। तीसरे प्रकार की जो विधि है गद्य में वो है स्पष्टीकरण या व्याख्या विधि। उपविधियों के द्वारा जब शिक्षक पदों को स्पष्ट करता है तो वो व्याख्या विधि या स्पष्टीकरण विधि कहलाती है। इसमें व्याख्या के द्वारा काठिन्य निवारण किया जाता है। कौन-कौन सी उपविधियों से व्याख्या की जाती है या स्पष्टीकरण किया जाता है? तो पहला व्युत्पत्ति के द्वारा किया जाता है। जैसे कोई जब हम पढ़ा रहे हैं तो शब्द की व्युत्पत्ति देखेंगे, उसमें कौन सी संधि है, समास है, प्रत्यय, उपसर्ग, संज्ञा पद, क्रियापद इत्यादि के द्वारा व्युत्पत्ति करके उसके अर्थ को स्पष्ट किया जाता है। ये जो पद्धति है ये उच्च स्तर के लिए उपयुक्त है। दूसरा है वाक्य प्रयोग के द्वारा, तो कठिन शब्दों का दूसरे सरल वाक्यों में प्रयोग करके भी समझाया जा सकता है। तीसरा है तुलना के द्वारा, तो समानार्थक या विलोम शब्द इत्यादि के साथ तुलना करके भी काठिन्य निवारण किया जा सकता है। और चौथा है उदाहरण अंतः कथाओं एवं प्रसंगों के द्वारा, अन्य कथाएं बताकर दूसरे प्रसंगों के द्वारा यहाँ पर व्याख्या या स्पष्टीकरण किया जाता है। गद्य शिक्षण की चौथी विधि है प्रश्नोत्तर विधि, जिसको संवाद विधि, सुकराती विधि या डायलेक्टिक मेथड भी कहा जाता है। इसमें प्रश्नोत्तर के द्वारा अध्यापन करवाया जाता है, विभिन्न प्रश्नों के द्वारा पाठ प्रवाह को आगे बढ़ाया जाता है, संवाद स्थापित हो जाता है छात्र और शिक्षक में, तो संवाद के द्वारा अध्यापन करवाया जाता है, इसलिए इसको संवाद विधि भी कहते हैं। इसमें छात्र सक्रिय रहते हैं, इसलिए ये एक मनोवैज्ञानिक विधि है। तो गद्य की इतनी ही विधियां हैं। अगला है पद्य शिक्षण। पद्य शिक्षण का उद्देश्य अगर हम करें कि क्यों पद्य पढ़ाया जाता है, क्या उद्देश्य है पद्य को पढ़ाने का, तो पद्य शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है रसानुभूति, रस की अनुभूति। इसके लिए कौन-कौन सी विधियां प्रयुक्त की जाती हैं, तो इसके लिए सात आठ विधियां हैं जिनका कि हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। उनमें सबसे पहली जो विधि है वो है दंडान्वय विधि। यहाँ पर ये जो दंड शब्द है ये वाक्य का प्रतीक है, अर्थात अन्वय करके, अन्वय के माध्यम से अध्यापन करवाना दंडान्वय विधि कहलाता है। इसमें छात्र या तो स्वयं या फिर अध्यापक की सहायता से जो पद्य पढ़ रहा है उसमें पहले वो प्रधान वाक्य को खोजता है और फिर इसमें व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। आपको इन दोनों में अंतर याद रखना है। जो दंडान्वय है इसमें व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, कर्ता, क्रिया, कर्म इत्यादि को पहचानने के लिए प्रश्न किए जाते हैं और उन्हीं के माध्यम से फिर श्लोक के, श्लोक का अन्वय करने का प्रयास किया जाता है।
ये जो विधि है इसमें चूंकि व्याकरण पर अधिक बल दे दिया जाता है, इसलिए इसमें रसानुभूति का अभाव हो जाता है विद्यार्थियों को, इसलिए इसमें छात्रों की अरुचि भी हो सकती है और ये अमनोवैज्ञानिक विधि है। इस प्रकार की विधि से उच्च स्तर पर अध्यापन करवाया जा सकता है, लेकिन ये उतनी रुचिकर नहीं है। दूसरे प्रकार की विधि है खंडान्वय विधि। इसमें खंड करके अन्वय किया जाता है। अन्वय के द्वारा ही इसमें भी अध्यापन होता है और इसमें श्लोक का अन्वय करने के लिए सर्वप्रथम प्रधान वाक्य की खोज की जाती है। फिर इसमें जो प्रश्न है वो श्लोक के विषय पर आधारित पूछे जाते हैं, व्याकरण से संबंधित प्रश्न नहीं पूछे जाते, श्लोक का जो विषय है उससे संबंधित प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। तो संज्ञा, सर्वनाम इत्यादि के ज्ञान के लिए इसमें कह कम इत्यादि के माध्यम से इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं। अब चूंकि इसमें शिक्षण विषय जो है वो स्पष्ट भी हो जाता है, छात्र सक्रिय भी रहते हैं, वो रुचि भी लेते हैं, इसमें रसानुभूति और सौंदर्यानुभूति भी होती है, इसलिए ये पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ विधि है। तो आपको ध्यान रखना है, पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ विधि है खंडान्वय विधि। तीसरी है गीत नाट्य विधि। ये प्राथमिक स्तर के लिए उपयुक्त होती है। इसमें गीति के माध्यम से अध्यापन करवाया जाता है, जैसे शिक्षक गा गा कर नाटक भी करता रहता है और गा गा कर विद्यार्थियों को अध्यापन करवाता है। तो ये होती है गीत नाट्य विधि। चौथी है भाषानुवाद या अर्थबोध विधि। इसमें शिक्षक पहले श्लोक पढ़ता है, फिर उसके अर्थ को बता देता है। अब इस मतलब ज़्यादातर विद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में आज भी इसी तरीके से पढ़ाया जाता है। ये अमनोवैज्ञानिक विधि मानी जाती है। पांचवी है व्याख्या विधि। इसमें एक एक पद की व्याख्या करके शैली, रस, अलंकार, छंद इत्यादि का ज्ञान भी करवाया जाता है। अंतः कथाओं के माध्यम से भी स्पष्टीकरण किया जाता है, अर्थात पूर्ण व्याख्या किसी एक पद्य की की जाती है। ये उच्च स्तर के लिए उपयुक्त है। इससे छात्रों की कल्पना शक्ति और आलोचना का आलोचना शक्ति का विकास होता है। चूँकि ये समय अधिक लेती है, लेकिन फिर भी ये उच्च स्तर के लिए उपयुक्त विधि है। छठी विधि है भाष्य विधि या व्यास विधि, कथावाचक के समान। इस विधि में जो शिक्षक है वो कथावाचक के समान अनेक अवान्तर कथाएं सुनाता है, अनेक प्रसंग बताता है और उसके द्वारा वो श्लोक के अर्थ को स्पष्ट करता है। ये उच्च स्तर के लिए उपयुक्त विधि है। ये अमनोवैज्ञानिक है क्योंकि इसमें सारा काम शिक्षक ही करता है, छात्र इसमें निष्क्रिय रहते हैं। तो ये एक अमनोवैज्ञानिक विधि भी है। सातवीं है तुलना विधि। तुलना विधि में जो प्रस्तुत पद्य है उसकी अन्य समान अर्थ वाले पद्य से तुलना की जाती है और फिर उसके द्वारा अध्यापन करवाया जाता है। ये तुलना या तो उसी कवि के किसी अन्य पद्य से हो सकती है या किसी अन्य कवि के पद्य के साथ भी हो सकती है। तो चूँकि इसमें जो शिक्षक है उसको बहुत ज्ञान होना आवश्यक है, उसको साहित्यज्ञ होना चाहिए, दूसरे कवियों का ज्ञान भी होना चाहिए, ये समय भी अधिक लेती है और इसमें छात्रों की कोई भूमिका नहीं होती, इसलिए ये एक अमनोवैज्ञानिक विधि है। आठवीं विधि है टीका विधि। इसमें विभिन्न टीकाओं के माध्यम से अध्यापन करवाया जाता है, व्याकरणात्मक और भावात्मक ज्ञान भी दिया जाता है और ये उच्च स्तर के लिए उपयुक्त है। और नवी विधि है पद्य शिक्षण की समीक्षा विधि। इसमें शिक्षक जो है वो छात्र को कवि के जीवन दर्शन के साथ जोड़ता है। जैसे कोई पद्य भर्तृहरि ने लिखा, वियोग से संबंधित कोई पद्य लिखा, तो इसमें जब शिक्षक पढ़ाएगा इसको विद्यार्थियों को तो वो उसमें पूरी भर्तरी की जीवन स्टोरी उनको सुनाएगा कि वो ऐसे वियुक्त हो गए थे जीवन से। तो किसी भी पद्य को पढ़ाते हुए शिक्षक छात्र को कवि के जीवन दर्शन के साथ जोड़ता है। भाषा शैली, अलंकार, विचार, भाव कल्पना इत्यादि की अन्य कवियों के साथ तुलना की जाती है, गुणदोष की बताए जाते हैं, उसकी समीक्षा की जाती है। वस्तुतः इसमें कविता की पृष्ठभूमि पर बल दिया जाता है। तो ये भी उच्च स्तर के लिए उपयुक्त विधि है क्योंकि इसमें समय और परिश्रम अधिक चाहिए, दूसरा इसमें छात्र निष्क्रिय रहते हैं। तो इस प्रकार से ये मुख्य मुख्य पद्य शिक्षण की विधियां हैं और पद्य शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि है खंडान्वय विधि। अब चलते हैं नाटक शिक्षण की ओर। नाटक शिक्षण का उद्देश्य है संस्कार शिक्षणम, संस्कार की शिक्षा देना। इसके लिए कौन-कौन सी विधियां प्रयुक्त की जाती हैं? तो पहली जो विधि है वो है आदर्श नाट्य विधि। इसमें जो शिक्षक है वो स्वयं ही सारे पात्रों का अभिनय करता है। ये प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी विधि है, किंतु ये अमनोवैज्ञानिक है क्योंकि इसमें छात्र सक्रिय रूप से भाग नहीं लेते तो वो बोर भी हो सकते हैं, इसलिए ये अमनोवैज्ञानिक विधि है और इसमें व्याकरणात्मक पक्षों का ज्ञान भी नहीं हो पाता। दूसरी विधि है कक्षाभिनय विधि। इसमें जो शिक्षक है वो कक्षा के अंदर ही दो चार छात्रों को खड़ा कर देता है, उनको एक एक पात्र की भूमिका दे देता है और फिर कक्षा में ही अभिनय होता है, वाचिक अभिनय होता है। तो ये होती है कक्षाभिनय विधि। इसमें छात्र सक्रिय रहते हैं और ये एक मनोवैज्ञानिक विधि है। तीसरे प्रकार की विधि होती है नाट्य शिक्षण की व्याख्या विधि। इसमें शिक्षक नाटक के कथानक, पात्रों, कथोपकथन, व्याकरण आदि के जो तत्व हैं उन सारे तत्वों की व्याख्या कर देता है, उसमें रीति गुण शैली बता देता है। इसमें जो शिक्षण है वो गद्य पद्य के समान करवाया जाता है। इसमें नाटक का सारांश तो सुस्पष्ट हो जाता है, किंतु इसमें जो नाटकीयता है वो कहीं मर जाती है, नीरस शिक्षण हो जाता है। इसमें छात्र भी निष्क्रिय रहते हैं, इसलिए ये अमनोवैज्ञानिक विधि है। चौथी विधि है रंगमंचाभिनय विधि। इसको प्रयोग विधि भी कहते हैं, अर्थात प्रयोग करके दिखाना, नाटक का रंगमंच पर अभिनय करके सारे छात्र संपूर्ण नाटक का अभिनय करें। इस तरह से जो करवाया जाता है अध्यापन, वो होता है रंगमंचाभिनय विधि। अब चूंकि ये जो विधि है ये रंगमंच पर अभिनय करके इसमें अध्यापन करवाया जाता है, तो इससे जो मुख्य उद्देश्य है नाटक शिक्षण का, संस्कार शिक्षण, उसकी पूर्ति हो जाती है, क्योंकि इसमें सारे संस्कार वो वाचिक अभिनय करते हैं, आंगिक करते हैं, सारे सब चीज़ों को समझते हैं, रंगमंच की सारी चीज़ें उनको स्पष्ट हो जाती हैं, छात्रों की तर्क शक्ति का विकास हो जाता है, उनकी अभिव्यक्ति की क्षमता का विकास हो जाता है। तो उद्देश्य पूर्ति की दृष्टि से रंगमंचाभिनय विधि जो है वो सर्वश्रेष्ठ विधि है नाटक की। देखिए, नाटक के विषय में दो प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं। अगर आपसे सिंपल प्रश्न पूछा जाए कि नाटक शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है, तो आप कहेंगे समवाय विधि। और अगर पूछा जाए उद्देश्य पूर्ति की दृष्टि से नाटक शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है, तो वो हो जाएगा रंगमंचाभिनय विधि। अंतिम विधि जो कि नाटक की सर्वश्रेष्ठ विधि है, समवाय विधि, ये क्या है? इसमें सभी विधियों का सम्मिश्रण करके नाटक शिक्षण करवाया जाता है। जो 15 अगस्त, 26 जनवरी या जैसे विवेकानंद का जन्मदिन है, गांधी जयंती है, कोई और उत्सव मनाया जा रहा है, उस समय जो नाट्य का मंचन करवाया जाता है वो इसी समवाय विधि का एक रूप होता है। और ये जो विधि है, चूंकि इसमें सभी विधियों का सम्मिश्रण करके नाटक करवाया जाता है, तो ये नाटक शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कहलाती है। तो इस प्रकार से हमने सभी काव्य विधाओं की जो मुख्य मुख्य हैं संस्कृत भाषा से संबंधित, उन सभी की शिक्षण विधियों का अध्ययन हमने कर लिया है, रिवीजन एक तरह से कर लिया है। तो मुझे आशा है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ये आपके लिए उपयोगी भी सिद्ध होगा। तो इस वीडियो को आप यहीं पे समाप्त कर देते हैं, लेकिन जाने से पहले अगर आपको ये पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर दें, अपने मित्रों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर कर दें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें।